हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में Jcert class 5 का मैथ का क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। किलोमीटर को मीटर में बदलना कैसा है तो इस वीडियो में हम लोग सीख लेंगे, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए, आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर जो है ना बुक में उतना क्लियर नहीं दिख रहा है मेरा बुक में, आप अपना बुक में देख लीजिएगा। किलोमीटर को मीटर में बदलना, तो इस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है। इससे पहले दो वीडियो हो चुका है, ठीक है, और ये तीसरा वीडियो है। तो अगर आपने वे सभी वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो देख सकते हैं। वे दोनों वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या फिर प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ना आपको क्या करना है, किलोमीटर यहाँ पर दिया हुआ है, इसको मीटर में बदल देना है, ठीक है। तो क्या करना है, सबसे पहले इस क्वेश्चन को अपना कॉपी में उतार लेना है, उसके बाद कॉपी में बनाना है, ठीक है, बुक में नहीं बनाना है यहाँ पर। तो चलिए पहले क्वेश्चन को कॉपी में उतारते हैं और फिर बनाते हैं। और कैसे बनाते हैं एकदम सिंपल तरीके से, तो आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो देखिए friends, Jcert class 5 math, और ये जैसे मैंने अभी बताया वीडियो का ये तीसरा पार्ट है। देखिए किलोमीटर को मीटर में बदलना सीखेंगे हम लोग इस वीडियो में। तो थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिए, किलोमीटर को जब मीटर में बदलेंगे ना तो उसमें गुना करना होगा, और जब मीटर से किलोमीटर में बदलेंगे ना तो उसमें भाग करना होगा। अब कितना से गुना करना होगा, कितना से भाग करना होगा, तो चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इन्हें मीटर में बदलिए। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सिक्स किलोमीटर, मतलब यहाँ पर छः किलोमीटर दिया हुआ है। इसको क्या करना है, मीटर में बदल देना है। मतलब जितना भी सवाल यहाँ पर दिया हुआ है सब किलोमीटर में दिया हुआ है, और आपको यहाँ पर भरना क्या चीज़ में है, तो मीटर में। देखिए यहाँ पर मीटर लिखा हुआ है, यहाँ पर खाली जगह है, तो कितना मीटर होगा, छः किलोमीटर दिया है तो कितना मीटर होगा। तो देखिए किलोमीटर, अभी जैसे मैंने बताया आपको, किलोमीटर से जब मीटर में जाएंगे, मतलब किलोमीटर को जब मीटर में बदलेंगे तो क्या गुना करेंगे, एक हज़ार गुना करेंगे, ठीक है, आपको याद रखना है। तो देखिए यहाँ कितना है, छः किलोमीटर। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर जो रिलेशन होता है, चूँकि एक किलोमीटर, ये रिलेशन बता रहे हैं, संबंध बता रहे हैं किलोमीटर और मीटर के बीच में। एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर होता है, ठीक है। आसानी से इसे आप याद रख सकते हैं। कैसे, देखिए एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर, तो आप कहिएगा कि दो किलोमीटर बराबर कितना होगा, तो दो किलोमीटर बराबर आपका दो हज़ार हो जाएगा, दो हज़ार मीटर। तीन किलोमीटर बराबर कितना हो जाएगा, तो तीन हज़ार मीटर।
चार किलोमीटर बराबर कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका चार हज़ार मीटर हो जाएगा। मतलब जितना किलोमीटर रहे, ठीक है, और कह दे मीटर में बदलने तो उतना हज़ार मीटर आपका होगा आंसर, ठीक है। तो यही चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि एक हज़ार से गुना कर देना है, ठीक है। जब किलोमीटर को मीटर में बदलना हो तो आपको क्या करना है, एक हज़ार से गुना कर देना है। तो अभी जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया, देखिए एक हज़ार से यहाँ पर गुना करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए छः किलोमीटर बराबर कितना मीटर होगा, तो देखिए यहाँ पर अभी क्या बोले, एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर, दो किलोमीटर बराबर दो हज़ार मीटर, तीन किलोमीटर बराबर तीन हज़ार मीटर, चार किलोमीटर बराबर चार हज़ार मीटर। आगे बढ़ते जाएंगे, पाँच किलोमीटर बराबर पाँच हज़ार मीटर, फिर छः किलोमीटर बराबर छः हज़ार मीटर। लेकिन इस तरीके से आप कितना आगे बढ़ सकते हैं, ये तो पॉसिबल नहीं है। अगर बड़ा संख्या आ जाए तो आप इस तरीके से काउंटिंग करते करते थक जाइएगा, गिनते गिनते थक जाइएगा। तो इसको आप आसान और भी कैसे बना सकते हैं, तो वो देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, छः किलोमीटर बराबर कितना मीटर होगा। तो यहाँ पर हम लोग संबंध जानते हैं, रिलेशन जानते हैं, चूँकि एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर होता है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे इसीलिए छः किलोमीटर, ठीक है, यहाँ पर किलोमीटर होगा, किलो छः किलोमीटर बराबर क्या करेंगे, एक हज़ार से गुना कर देंगे छः को, ठीक है, एक हज़ार को छः से गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए छः एका छः और तीन जीरो है, तीन जीरो लगा दीजिए, तो देखिए छः हज़ार मीटर आ गया आपका, ठीक है। बहुत ही आसान है। देखिए यहाँ पर कुछ नहीं, आपको क्या करना है, गुना कर देना है, एक हज़ार से गुना कर देना है छः को, ठीक है। तो ऐसे करिए, छः का पढ़ा एक बार पढ़िए तो छः आ जाएगा, ठीक है। अब इसके साथ देखिए कितना जीरो है, एक हज़ार में कितना जीरो है, तीन जीरो, तो यहाँ पर तीन जीरो लगा दीजिए, बस हो गया आपका आंसर। दूसरा सवाल देखिए यहाँ पर पैंतीस किलोमीटर दिया हुआ है बराबर खाली जगह मीटर, तो आपको क्या करना है, पैंतीस को क्या करना है यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। और क्या करना है, देखिए पैंतीस का पहाड़ा एक बार पढ़िएगा तो आपका पैंतीस आएगा। अब यहाँ पर देखिए एक हज़ार में तीन जीरो होता है तो यहाँ पर तीन जीरो लगा देंगे, मतलब ये गुना हो गया आपका, तो पैंतीस हज़ार मीटर हो गया आपका आंसर मीटर में, ठीक है, किसका, पैंतीस किलोमीटर का मीटर रूप में। अब यहाँ पर देखिए तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पर ग्यारह किलोमीटर, इसको आपको मीटर में लिखना है, तो क्या करना होगा, ग्यारह लिख देना है और इसके साथ तीन जीरो लगा देना है, तो ग्यारह हज़ार मीटर हो जाएगा। देखिए मैंने अभी क्या बताया कि एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर, तो ग्यारह किलोमीटर बराबर ग्यारह हज़ार मीटर हो जाएगा, पैंतालीस किलोमीटर बराबर पैंतालीस हज़ार मीटर हो जाएगा, तो यहाँ पर पैंतालीस लिखेंगे और इसके साथ तीन जीरो लगा देंगे, हो गया आपका आंसर। अब यहाँ पर देखिए बाईस किलोमीटर है तो बाईस लिखेंगे, और क्या करेंगे, तीन जीरो लगा देंगे। तीन जीरो क्यों लगाते हैं? क्योंकि एक हज़ार में तीन जीरो है, इसीलिए तीन जीरो लगाते हैं। अब बाईस का पहाड़ा एक बार पढ़ते हैं, इसीलिए बाईस लिखते हैं। क्लियर है? तो देखिए बाईस किलोमीटर बराबर बाईस हज़ार मीटर हो गया। पांचवा सवाल देखिए यहाँ पर एक सौ बाईस दिया हुआ है, तो आपको डरना नहीं है, क्या करना है, एक सौ बाईस दिया हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको एक सौ बाईस ही लिखना है। देखिए कैसे एक सौ बाईस लिखिए, देखिए एक सौ बाईस है ना, इसका पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे, मतलब एक सौ बाईस का गुना एक के साथ करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बाईस से रहेगा। अब यहाँ पर देखिए एक सौ बाईस का गुना एक के साथ तो कर दिए और यहाँ पर लिख दिए, लेकिन यहाँ पर तीन जीरो बचा हुआ था तो तीन जीरो यहाँ पर इसके साथ सटा दीजिए या फिर लगा दीजिए, बस हो गया आपका आंसर। देखिए 122 किलोमीटर को जब आप मीटर के रूप में लिखेंगे तो एक सौ बाईस हज़ार मीटर हो जाएगा। मतलब देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, एक सौ बाईस हज़ार बोलिए या फिर एक लाख बाईस हज़ार बोलिए, दोनों बराबर है। ठीक है, तो आप इसको देख लीजिए अच्छे से और अपना कॉपी में बना लीजिए। उसके बाद फिर बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन दिया हुआ है उसको भी बनाते हैं, एकदम अच्छे से समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर भी देखिए एकदम वही सवाल है, एकदम सेम सवाल, इन्हें मीटर में बदलिए। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा इसमें चेंज किया हुआ है, देखिए पाँच किलोमीटर और यहाँ पर इसमें देखिए चार सौ पचास मीटर भी दिया हुआ है। ठीक है ना। अब देखिए चूँकि हम लोग को मीटर में बदलना है, देखिए ध्यान से, इन्हें मीटर में बदलिए तो देखिए यहाँ पर चार सौ पचास मीटर भी दिया हुआ है, तो मीटर वाला को कुछ नहीं करना है, यहाँ पर सिर्फ पाँच किलोमीटर को बदल देना है। ठीक है, तो कैसे बदलिएगा, देखिए पाँच किलोमीटर बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए पाँच किलोमीटर बराबर कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार मीटर। ठीक है, पाँच हज़ार मीटर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए अलग से कितना है, चार सौ पचास मीटर, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, चार सौ पचास मीटर जोड़ देंगे, चार सौ पचास मीटर जोड़ देंगे तो यहाँ पर मीटर आ जाएगा और इधर कितना आ जाएगा, देखिए जीरो पाँच और इधर चार और इधर पाँच, कितना आ गया देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, पाँच हज़ार चार सौ पचास मीटर। तो यहाँ पर आपको भर देना है। देखिए मीटर यहाँ पर है और यहाँ पर मीटर है और यहाँ पर भी मीटर है, तो आपको ये वाला भरना है। ठीक है, देखिए पाँच हज़ार मीटर आया ना, तो अच्छा ये वाला जो है ना चार सौ पचास मीटर आपको यहाँ पर भर देना है, चार सौ पचास मीटर यहाँ पर भर देना है। और ये पाँच जो है ना, पाँच किलोमीटर बराबर कितना होता है, पाँच हज़ार मीटर, तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार भर देना है। अब ये दोनों को जोड़ देना है, पाँच हज़ार मीटर और चार सौ पचास मीटर। तो अभी देखिए यहाँ पर जोड़ दिए हैं, पाँच हज़ार मीटर और चार सौ पचास मीटर को जोड़ने पर आया पाँच हज़ार चार सौ पचास मीटर। तो जोड़ने के बाद यहाँ पर जितना आया टोटल आपको लिख देना है, पाँच हज़ार चार सौ पचास मीटर आया, तो यहाँ पर पाँच हज़ार चार सौ पचास मीटर लिख देना है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपको पक्का समझ में आएगा। देखिए देखिए अगला सवाल में दिया हुआ है बारह किलोमीटर और देखिए यहाँ पर तीन सौ पैंसठ मीटर दिया हुआ है। तो क्या करना है, ये वाला मीटर तीन सौ पैंसठ मीटर को आपको यहाँ भर देना है, तीन सौ पैंसठ मीटर तो लिखा हुआ है यहाँ पर। अब देखिए बारह किलोमीटर को आपको मीटर में बदल लेना है और यहाँ पर भर देना है, आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए बारह किलोमीटर बराबर क्या हो जाएगा, तो बारह हज़ार मीटर हो जाएगा। तो यहाँ पर बारह लिखेंगे और इसके साथ तीन जीरो लगा देंगे। अब ये दोनों को जोड़ देंगे, देखिए पाँच को जीरो के साथ जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब फिर देखिए छः को जीरो के साथ जोड़ेंगे तो छः हो जाएगा। अब तीन को जीरो के साथ जोड़ेंगे तो तीन हो जाएगा। और इधर देखिए बारह बचा हुआ है तो यहाँ पर बारह लिख देंगे, तो बारह हज़ार तीन सौ पैंसठ मीटर हो गया आपका आंसर। यहाँ पर कुछ नहीं किया, देखिए पाँच हज़ार किलोमीटर को मीटर में बदलना है, देखिए पाँच हज़ार मीटर हो गया। और मीटर में जो पहले से दिया हुआ है उसको तो कुछ नहीं करेंगे, मीटर में जो है उसको मीटर में कैसे बदलेंगे, तो जो मीटर में दिया हुआ है उसको मीटर में नहीं बदलेंगे, वो उसको ऐसा ही छोड़ देंगे। तो चार सौ पचास मीटर को ऐसे ही छोड़ दिए, चार सौ पचास मीटर को यहाँ पर भर दिए और पाँच किलोमीटर को मीटर में बदल के यहाँ पर भर दिए और दोनों को जोड़ देंगे और यहाँ पर लिख देंगे, बस हो गया आंसर। दो नंबर का क्वेश्चन में भी वही किए, देखिए बारह किलोमीटर बराबर बारह हज़ार मीटर हो गया, तीन सौ पैंसठ मीटर था तो यहाँ पर लिख दिए तीन सौ पैंसठ मीटर को और दोनों को जोड़ दिए, बस आ गया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए पच्चीस किलोमीटर है ना, तो क्या करना है, मीटर में आपको बदल देना है। पच्चीस किलोमीटर बराबर कितना हो गया, पच्चीस हज़ार हो जाएगा, तो यहाँ पर पच्चीस लिख लेना है और तीन जीरो लगा देना है। तीन जीरो लगाने का मतलब है एक हज़ार से गुना करना, ठीक है। तो पच्चीस हज़ार मीटर हो गया। किसका मान, ये पच्चीस किलोमीटर का मान मीटर में पच्चीस हज़ार हो जाएगा, ठीक है। अब बचा कौन, सत्तर मीटर, तो यहाँ पर सत्तर लिखेंगे, यहाँ पर खाली जगह और दिया हुआ है। अब यहाँ पर पच्चीस हज़ार को और सत्तर को जोड़ देंगे, तो देखिए जीरो को जीरो के साथ जोड़ेंगे जीरो होगा। अब सात को इस जीरो के साथ जोड़ेंगे सात होगा। अब यहाँ पर कुछ नहीं बचा हुआ है और यहाँ पर देखिए एक जीरो है तो यहाँ पर जीरो लिखेंगे। अब यहाँ पर देखिए पाँच दो, तो इधर से पाँच दो पाँच दो इस तरीके से लिख देना है, ठीक है। तो देखिए कितना आ गया, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार पच्चीस हज़ार सत्तर मीटर हो गया। यहाँ पर देखिए पच्चीस हज़ार है और यहाँ पर देखिए सत्तर है, तो दोनों को जोड़ने पर पच्चीस हज़ार सत्तर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए कितना आसान तरीके से आपका सारा सवाल बन गया। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको अब भी समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। मैं आपके लिए इसी तरह क्वेश्चन लेकर कोई दूसरा वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको सारा सवाल समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स आज जो है ना हम लोग किलोमीटर को मीटर में कैसे बदलते हैं तो आज हम लोग इस वीडियो में सीख लिए हैं। बस क्या सीखें, किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए एक हज़ार से गुना करना पड़ता है। गुना किए, अभी जितना भी यहाँ पर सवाल बनाए सब में क्या किए, एक हज़ार से गुना कर दिए, तो क्या हो गया, किलोमीटर से मीटर में सब बदल गया। तो आज हम लोग इस वीडियो में बस वही सीखें, किलोमीटर को मीटर में कैसे बदला जाए, तो हम लोग इस वीडियो से अच्छे से समझें।
तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। और यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपके आने वाला जो भी सवाल होगा उसको आप जल्द से जल्द देख सकें, ठीक है ना। मतलब जब भी मैं वीडियो अगला वाला क्वेश्चन का अपलोड करूँ तो सबसे पहले इस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके, तो आपको सब्सक्राइब करना होगा। तो सब्सक्राइब जरूर करिए और साथ साथ में बेल आइकन का नोटिफिकेशन जो होता है, घंटी जो होता है, उसको जरूर दबाइएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं अगला वीडियो में अगला क्वेश्चन को लेकर। तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.